साइंस में बच्चो लेसन नमबर वन आपका कम्प्लीट हो गया है आज हम शुरू करने वाले हैं लेसन नमबर टू जिसका नाम है परिशंचरंड तथा उत्सर्जन परिशंचरंड का मतलब ट्रांसपोर्ट एंड एक्स क्रियेशन और इसको आप इस तरीके समन सकते हैं परि परिशंचरंड का पहुंचाना ट्रांसपोर्ट का साधन और उत्सर्जन वज्रपदार्थों को या वैस्टेज जो प्रोडेक्ट अनको सरीर से बहान निकालने किरिया को उत्सर्जन कहते हैं तो इन दोनों किरियाओं के बारे में हम आज विश्तरित अध्यन करने वाले है जिसमें हम जन्तों में परिशंचरंड कैसे होता है पेड़ पोधों में परिशंचरंड कैसे होता है इसी तरह पेड़ पोधों और जन्तों में उत्सर्जन की किरिया कैसे होते हैं इस सभी की विश्तरित जानकारी और इसके साथ साथ कौन-कौन से पॉइंट हम अभ्यासमा दिन करने वाले हैं जिसमें नंबर एक परीचे इंट्रोडक्शन दोनों की परिवासों की जानकारी होगी जन्तों में परिशंचरन कैसे होता है मनुष में परिशंचरन कैसे होता है जन्तों में उत्सरजन मान और मनुष में उत्सरजन तंत्र पदार्थों में पेड़ पोद जानते हैं कि पेड़ पोधे जो फाल तो जल अपने अंदर आ जाता है उसको पत्तियों के द्वारा वासपोट सर्जन के द्वारा सर्वीस से बहाँ निकाल देते हैं तो यह कैसे निकालते हैं इसके क्या प्रेकरिया हैं ये सब चीजों की जानकारी से आपको दी जाएगी हम सुरू करने वाले बच्छो परीचे परिसंचरन तंत्र के बारे में आप पहले भी पड़ चुक हैं पहले अभिहास में आपको बताया था कि परिसंचरन तंत्र का मुतलब यह होता है धमनियों में सुद रुधिर बहता है शिराओं में एस दुर्धिर बहता है और इस बहने को रुधिर के बहने को ही हम परिशंचरंट कहते हैं और रुधिर के साथ जितने भी खनीस्य टत्व एशनिज लवन हैं कारवनिक पदार्थ हैं औक्सिजन गैस से इन सब की पूर्ती शरीर के विभिन भागों में जो होती है वो रख्त के द्वारा ही होती है इसलिए हम रख्त को परिसंचरन तंत्रिया टांस्प्रोट कहते हैं परिसंचरन एक ऐसी प्रेक्रिया जो सजीवों के जीवित रहने के लिए आवश्यक है इसी प्रेक्रिया के आदार पर हम सजीवों को सजीव मनते हैं इस प्रेक्रिया के अंतर के सरीर के किसी भी भाग में उत्पादित भोजन या अवसोसित भोजन को सरीर के अन्य भागों में मुचाने का कारिये किया जाता है पहले भी बता दिया गया है कि इस के द्वारा ही हम इस परिसंचरन के द्वारा ही हम पेड़ पोधों के अंदर या मनुश्यों के अंदर या जंतों के अंदर सभी पदार्थों का आवागमन या सभी वज्र पदार्थों का सभी पदार्थों का खनीज पदार्थों का कार्व उट्चु नंबर अ्याथ को बता है, पेड पोदों में परिशच्रन कैसे होता है, संसार में सभी प्रानियों का जीवित रखने के लिए बандस्पती जगत के पेड़-पोदों बोजन प्रदामि करते हैं। आप जानते हैं पेड़कों से हमें बोजन मिलता है, जल तता आक्सिजन जीवन की मुलभू तावस्यक्ता हैं, जल भी और आक्सिजन भी. मनुस का जल्द अत्हा आक्सिजन के बिना जीवित रहना है सम्भव है इसकी पूर्ति करने के लिए हमारी सरीर में रक्त का संचार होता है ठीक है रक्त का संचार होता है परिवेहन होता है परिशंचरन होता है इस रख्त के संचार के लिए शरीर के भिन अंगो एम उनके कारियों का अध्यान हम यहां कर रहे हैं ठीके बैसंचार कैसे होता है परिशंचरन कैसे होता है उसमें कौन-कौन से अंग भाग लेते हैं इन सभी का अध्यनम यहाँ पर करने वादी है ऐसा नहीं है कि धमनी और शिराओं से ही परिशंचर्ण होता है इसमें कौन-कौन से शरीर के अंग भाग लेते हैं इन सब की जानकारे भी आपको इसी अभ्यास से मिल जाएगी ठीक है? मनुसमें परिशंचर्ण मनुसमें परिशंचर्ण कैसे होता है हिर्दे और रक्त वाहिने सन्युक तुरूप से हमारे सरीर का परिशंचर्ण तंदर बनाती है एक तो हार्ट हिर्दे जिसको बोलते हैं और रक्त वाहिनिया रक्त वाहिनिया जो मैंने आपको बताया था सिरा और धमनी दो प्रकार की वाहिनिया होती है पूरे शरीर के अंदर जाल सा फैला रहता है और जो धमनी होती है वो लाल रंग की होती है क्योंकि उन्हें में सुद्रुदिर बैता है सिराओं में ऐसुद्रुदिर बैता है इसलिए वो नीले रंग की होती है जहां भी नीला रंग दिखाई देज़े इस रास्ते से हमारा एसुद रुदेर पूरे शरीर से इखटा होकर हिर्दय में पहुंचता है तो वो सिराओं का कारिय होता है ठीक है और हाट का क्या कारिय है सुद रुदिर को सरीर के अंदर संचरन कराना परिसंचरन कराना और एसुद रुदिर को सरीर हिर्दय में इकटा करके उसको सुद करने का कारिय हिर्दय का होता है तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट प्रोसस है और मुख है जीवित रहने के लिए तहिक है बत चुछिए, आपको बता दियाा अब इसमें आता है रक्त हैं रख्तों के इब घ्त को यह या क्या चीज है कि इसको भी अध्यन करोगार। यह दिशकी का मज़ेर रक्त का स्रीर के विभिंद नोगारा 추ंव पाया जाता है रक्त का मतलब बलड हंदी में खून जिसको कहते हैं रक्त या रुधिर एक तरल पदार्थ द्रव है रक्त वाहनियों उसे प्रभावित होकर यह आगे चलता जाता है हम जो कुछ भी भोजन ग्रहन करते हैं उसमें से जो पचा हुआ भोजन होता है वो रक्त के द्व होता रहता हार्ट के द्वारा और उनके रास्ते क्या होते हैं धमनी और शिराएं खेरिस से आगे बढ़ते हैं तो जितना भी हम कार्विनिक पदार्थ लेते हैं अदाद भोजन लेते हैं और भोजन के साथ साथ हम और भी लावदायक पदार्थों का सेमन करते हैं जिसमें एक तरीके से पाचन के बाद क्या प्राप्त होता है विभिन परकार के खनीश्टत प्राप्त होते हैं योगिक प्राप्त होते हैं उसके सासात कार्मिक पदार्थ प्राप्त होते हैं और जो हमारे सरीर में और उसमें जो है बलड भी हमारे सरीर में उसी से तयार होता है इस त दुवारा पहुंचता है रख्ट सरीर में अपसिष्ट पदार्थों को बाहर निकाल कर उसको प्रिवेन भी खड़ता है और जब ये सुद्ध रुधिर पहुचाने का काम होता है तो शरीर से अपसिष्ट पदार्थ वज्र पदार्थ या वैस्टेज पदार्थ जो भी होते हैं वो भी बलड के दुवारा एकटा करके निश्चित मार्ग से सरीर से बहार निकाल दिया जा सकता है रख्ट वो तरहल भाग प्लाजमा कहलाता है रख्ट में एक परकार की कोशिका होते हैं जो लाड़क्त कन्ज के आतात रबीसी भी होती है पर बचो डबलो बीसी भी हो अंदर मिले हुए सुक्षम बैक्टीरिया और जीवानों का भक्षन करना या उनको नश्ट करना तो इसको बोलते हैं आर बीसी को रैड बलड कार्पिस्किल्स लाल रख्ट कन्ज कहें जिसको हम हीमोगलोबिन भी कहते हैं क्योंकि हीमोगलोबिन का रंग भी लाल ही होता है लाल हीमोगलोबिन आखजड़र क करना का भी रख्ट एसकोंैंने रंग लाल कर सीकोंता है रख्ट में दूसरी खुशिकां भी होती है ठीक है बच्छो जो ब्लड के अंदर एच्वी पाया जाता है वह आक्षिज्ज़र्य कर आख्षिजिंग कर आटा थार भी होती है जिस लाल रख्त करनी का हैं एक स्वेट रख्त करनी का हैं इनका कारिय भी रोगानों को नश्ट करना है हमका भक्षन करना होता है अब है वाइट ब्लड कार्पी स्किल्स होती हैं उनके अंदर ही मुखलोबिन होता है वो शरीर को ब्लड को लाल रंग पदान करने का कारिय करते हैं अब अच्छों हमने कई बार देखा कि हम दोड़ते हैं, किर्केट खेलते हैं, कूदते हैं, और विभिन प्रकार की फिजिकल वर्क भी खेलते हैं, कई फिजिकल वर्क भी करते हैं, घर पर भी काम करते हैं, अपने खेत के अंदर भी काम करते हैं, और खेल कूद में हम बहुत इस्टैमना हमारे स्रीर के अंदर होती है, हम कई गंटे तर खेलते-खेलते खेलते, खेलते हुए लगे रहते हैं, किन्तु कभी क्या होता है, खेलते-खेलते कभी हम गिर जाते है, उसे सरीर के किसी भाग में छोट भी लग जाती है, गुटने या हाथ से खून निकलने लगता है कई बार चोट लगता है कोई घटना भी घट जाती है जादा चोट भी लग जाती है बच्चो उस अस्थान पर एक ठक्का बन जाता है रख्त का ठक्का बन जाना या जम जाना कई अन प्रकार की कोशिकाओं के कान होता है तो जम जाता है और छोटे मोटे जो गहाँ है वो अपने आप ठीक कर लेता है क्योंकि हमारे अंदर ऐसी अंटी बोड़ी है जो बलड को जमाने का कारिय करती है गहाँ को बरने का कारिय करती है और ये सब जो ये बराबर चलता रहता है नेस्ट पेज़ पर बस्टो अगला है रक्त दाब यह रक्त दाब आपको कल की वीडियो में बच्चों में बहुंगा क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाती हैं उनको पढ़ने में आसानी नहीं रह जाती हैं और यह आपके पास भी बहिजी जाती हैं तो दस या बारे मिनट से जादे कि हम वीडियो बच्चों नहीं बना सकते कोई बात नहीं मैंने लेस्न नम्बर टू सेविंध क्लास में शुरू कर दिया है जिसको हम कल तक अवस्पूरा कर लेंगे और जिन बच्चों के यह वीडियो समझने में कोई परिशानी आती है वे तुरंत जो है स्कूल में स सासाथ करती है थेंग को